Hello friends, welcome to the UPSC analyser. तो आज हम th March का Indian Express डिस्कस करेंगे। And if you are liking this analysis then please like, share and subscribe. And the other thing is that I am going to start UPSC mentorship program from twentieth of March, जिसमें यूपीएससी प्रीलिम्स और मेंस का होल सिलेबस कवर किया जाएगा। सो, आप में से जो भी इंटरेस्टेड है वो यहाँ पर ग्रुप ज्वाइन कर सकता है, यूपीएससी मेंटरशिप प्रोग्राम का ग्रुप। उसके लिए आपको यहाँ पर UpscAnalyser का मेन टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना पड़ेगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और जब आप यहाँ पर मेन टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करोगे तो आपको पिन्ड मैसेज में एक लिंक मिलेगा, जिसके थ्रू आप यहाँ पर यूपीएससी मेंटरशिप प्रोग्राम का ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो। And I have a request to you all कि आपको कोई भी इररेलेवेंट मैसेजेस ग्रुप में नहीं भेजने, क्योंकि अगर आप इररेलेवेंट मैसेजेस भेजते हो तो जिन स्टूडेंट्स के रेलेवेंट डाउट है मैं उसका आंसर नहीं दे पाती हूँ, क्योंकि मुझे फिर स्क्रॉल डाउन करना पड़ेगा सारे ही मैसेजेस को। तो आप प्लीज़ कोई भी इररेलेवेंट मैसेजेस मत भेजो। और मेनली जो यूपीएससी मेंटरशिप प्रोग्राम है उस ग्रुप में तो कोई भी इररेलेवेंट मैसेजेस करने की ज़रूरत नहीं है। That group is purely for preparation purpose. अब हम आज का न्यूज़ एनालिसिस स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर जो फर्स्ट न्यूज़ है हॉट स्प्रिंग का एरिया। तो हॉट स्प्रिंग में आपको पता है स्टैंड ऑफ चल रहा है इंडिया चाइना के बीच में, तो इसको लेकर ही टॉक्स होंगी। जो इंडिया ट्रेडिशनली पेट्रोलिंग पॉइंट्स को एक्सेस कर पाता था उनको नहीं एक्सेस कर पा रहा है, जिसकी वजह से यहाँ पर टॉक्स अभी चलेंगी। यहाँ पर एक एसोसिएशन की बात की गई है, ये एसोसिएशन एज सच ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं, इसीलिए हम डिस्कस नहीं करेंगे। आगे चलते हैं, यहाँ पर कोई इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं है, आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर बात की गई है एक सॉफ्टवेयर की। उस सॉफ्टवेयर का नाम है S E T S, smart event tracking system. अब ये क्या करता है, ये Google map based planning and analysis tool है, जिसकी वजह से जो कैटल ट्रेन्स के द्वारा रन ओवर हो जाती हैं तो उनको प्रोटेक्ट करने के लिए ये सॉफ्टवेयर बनाया गया है, ताकि ये पता चले कि किस वजह से ऐसा हुआ और कोई भी वहाँ पर जो भी गैप्स हैं उनको यहाँ पर फिल कर दिया जाए, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम और ना देखने को मिले। तो ये आपको पता चल गया सेट्स क्या सॉफ्टवेयर है, क्या फुल फॉर्म है, कैसे काम करता है। इसके अलावा कवच, कवच मैंने जिस दिन बजट डिस्कस किया था उस दिन भी मैंने आपको बताया था कवच क्या है। तो Kavach an indigenously developed train collision avoidance system. तो कवच क्या है, ट्रेन कॉलिजन अवॉइडेंस सिस्टम। तो ये आपको पता होना चाहिए कवच और यहाँ पर सेट्स। आगे हम चलते हैं। अब यूक्रेन से तो जो भी स्टूडेंट्स स्टैंडर्ड थे उनको निकाला जा चुका है, लेकिन यहाँ पर जो बेलारूस है, बेलारूस के ऊपर भी बहुत ज़्यादा सैंक्शंस लगाए जा रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर बेलारूस की जो टेरिटरी है उसको भी यूज़ किया गया यूक्रेन के ऊपर इन्वेड करने के लिए। तो as the last big group of Indian students left Ukraine Tuesday, अब यहाँ पर जो नेबरिंग कंट्री ऑफ बेलारूस है वहाँ पर भी कमर्शियल जो एयर फ्लाइट्स हैं उनको यहाँ पर सस्पेंड कर दिया गया है। जो कार्ड कंपनी है उन्होंने बॉयकॉट कर दिया वीज़ा मास्टर कार्ड, जिसकी वजह से यहाँ पर भी जो स्टूडेंट्स हैं उनको यहाँ पर प्रॉब्लम्स हो रही हैं। तो बेलारूस में भी काफ़ी यहाँ पर मेडिकल स्टूडेंट्स जाते हैं।
नेक्स्ट है returnees can't get admission in Indian medical colleges. तो ये कल हमने ये टॉपिक डिस्कस किया था कि जो यहाँ पर स्टूडेंट्स यूक्रेन से आए हैं जिनका भी एक साल का ही कोर्स हो पाया है, तो अब वो वाप-, वापस से तो यहाँ पर यूक्रेन में जाना पॉसिबल नहीं है जल्दी में, क्योंकि वॉर टॉर्न कंट्री है, तो यहाँ पर कंट्री को बाहर निकलने में ही काफ़ी टाइम लग जाता है। तो क्या उनको इंडिया के मेडिकल कॉलेज में एडमिशन दे देना चाहिए? तो वो ऐसा नहीं दे सकते हैं, क्योंकि इंडिया के मेडिकल कॉलेजेस में मेरिट के बेसिस पे एडमिशन होता है। और यहाँ पर अगर उनको एडमिशन दे दिया तो जिन बच्चों ने यहाँ पर नीट क्वालिफाई किया था लेकिन उसके बाद भी वो कट ऑफ तो उन्होंने क्लियर की, लेकिन उनको अगर मेडिकल कॉलेज में सीट नहीं मिली तो वो बच्चे प्रोटेस्ट करेंगे कि उनको यहाँ पर सीट नहीं मिली और इनको यहाँ पर सीट दी जा रही है, और इसकी वजह से स्टैंडर्ड्स भी डाइल्यूट हो जाएँगे। तो यहाँ पर कोई सोल्यूशन निकालना पड़ेगा, जैसे कि कल ऑथर ने सोल्यूशन दिया था B S C, B S C में एनरोल कराया जा सकता है in public health management system, तो ऐसा ही कोई सोल्यूशन निकालना पड़ेगा। तो there are students who have got into these colleges on merit and the entry standards there can can't be diluted. तो यहाँ पर और सोल्यूशंस एक्सप्लोर करने की ज़रूरत है। आगे हम चलते हैं। Interactive survey with class 3 students on cards to assess learning loss. अब नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020, over 5 crore children in the elementary school system lacked the ability to read and comprehend basic text and carry out basic addition and subtraction. तो लगभग 5 करोड़ बच्चे ऐसे हैं एलिमेंट्री स्कूल सिस्टम में जिनकी जो फाउंडेशनल स्किल्स है वो बहुत ज़्यादा वीक हैं। जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 है वो इस फैक्ट को अंडरलाइन करता है कि जो 85% बच्चे का ब्रेन होता है वो 6 साल से पहले पहले डेवलप हो जाता है। इसीलिए यहाँ पर उस एज में बच्चे का दिमाग डेवलपमेंट करने के लिए जो भी चीज़ों का कंट्रीब्यूशन होना चाहिए वो बहुत ज़रूरी होता है। इसीलिए यहाँ पर बात की गई है कि हम बच्चों की फाउंडेशनल स्किल्स को देखेंगे कि वो कहाँ पर लैक कर रहे हैं और उस लॉस को यहाँ पर असेस किया जाएगा। तो with children back in school after long gap, the centre plans to carry out a nation wide survey among class 3 students. और ये देखा जाएगा कि यहाँ पर 2 साल तक स्कूल बंद रहे उसकी वजह से कितना यहाँ पर लर्निंग लॉस हुआ है। बाकी जो सेंटर का एक और सर्वे होता है नेशनल अचीवमेंट सर्वे, वो इस सर्वे से अलग है। तो centre's national achievement survey held in November 2021 among students of class 3, 5, 8 and 10 is also expected to shed light on the learning loss. लेकिन ये जो सर्वे होने वाला है ये इस सर्वे से थोड़ा डिफरेंट है। अब ये विद्या प्रवेश क्या है? तो विद्या प्रवेश टीचर्स के लिए मैनुअल है जो कि एनसीईआरटी ने निकाला है। तो ये बच्चों के लिए मैनुअल नहीं है, टीचर्स के लिए मैनुअल है विद्या प्रवेश। तो keeping that in mind the NCERT recently issued a manual for teachers titled Vidya Pravesh. तो यहाँ पर जो भी बच्चे आएँगे 2 साल के बाद स्कूल में तो वो एडजस्ट कर पाएँ, लर्निंग में एडजस्ट कर पाएँ, तो उसके लिए यहाँ पर टीचर्स के लिए गाइडेंस निकाला गया, एक मैनुअल निकाला गया विद्या प्रवेश। आगे हम चलते हैं, यहाँ पर कोई भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं है। ये आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे विमेंस डे। तो कल विमेंस डे था, उसी के ऊपर ये आर्टिकल है। तो मार्च 8 इंटरनेशनल विमेंस डे। अब इस आर्टिकल में बेसिकली इस बात के ऊपर फोकस किया गया कि जो सिनेमा है उसमें विमेन को क्या-क्या प्रॉब्लम फेस करना पड़ती है। तो according to the World Economic Forum, तो यहाँ पर वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम निकालता है ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट। तो ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट कौन सी ऑर्गेनाइजेशन निकालती है, तो ये हमें फैक्ट पता चल गया वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम।
अब यहाँ पर प्रॉब्लम ये है कि जो वर्क प्लेस इशूज़ हैं उनको एड्रेस नहीं किया जाता है सिनेमा में। तो there is a lack of resolve to address the work place issues of women in cinema. दूसरी जो यहाँ पर प्रॉब्लम है कि कोई ग्रीवांस रिड्रेसल सिस्टम नहीं है सिनेमा में जो भी विमेन के इश्यूज़ हैं उनको हैंडल करने के लिए। तीसरी बात, अगर आप फिल्म सिनेमा देखो तो पेट्रियार्की बहुत ज़्यादा है, तो यहाँ पर जो ऑर्गेनाइजेशन देख रही है विमेन से रिलेटेड इश्यूज़ वो ही यहाँ पर पेट्रियार्कल नेचर की है। तो आप कैसे उनसे उम्मीद कर सकते हो कि वो यहाँ पर विमेन की प्रॉब्लम को सुनेंगे और सॉल्व करेंगे। इसके अलावा यहाँ पर सिनेमा में जो प्रॉब्लम है वो ये है रेम्यूनरेशन गैप। तो यहाँ पर एक्ट्रेस को बहुत कम पे किया जाता है, वेज गैप बहुत ज़्यादा है, inequitable access to facilities, glass ceilings है, तो बेसिकली जो सीलिंग्स हैं दिखती नहीं है पर हैं, जिसकी वजह से जो विमेन है वो आगे नहीं बढ़ पाती हैं। इसके अलावा जो मीटू मूवमेंट ये सब हमें देखने को मिला है सिनेमा में मीटू मूवमेंट जैसा, लेकिन सिर्फ एक मीटू मूवमेंट से कुछ नहीं होगा। हमें यहाँ पर जो विमेन है उनको विक्टिम्स ना दिखाकर सर्वाइवर्स दिखाने की ज़रूरत है। अब जब 1917 में रशिया ने सफरेज लेजिस्लेशन लेकर आया था फॉर विमेन, उसके बाद दुनिया भर की औरतों ने डिमांड की कि हमें भी राइट टू वोट चाहिए। तो ये हमें ये बताता है कि इंटरनेशनल अरीना में अगर कुछ होता है तो उसका इम्पैक्ट यहाँ पर हर कंट्री के ऊपर पड़ता है। तो women's movement in the past whether for suffrage और labour rights have always had international dimensions. जैसे कि 1917 में जब रशिया ने इनेक्ट किया था सफरेज लेजिस्लेशन फॉर विमेन, उसके बाद ही यहाँ पर जेंडर एक्टिविस्ट ने डिमांड की थी कि यहाँ पर विमेन को राइट टू वोट मिलना चाहिए। अब यहाँ पर th March को ही इंटरनेशनल वुमेन्स डे क्यों सेलिब्रेट किया जाता है? क्योंकि 15,000 women garment workers marching through New York City 1908 उन्होंने प्रोटेस्ट किया था वर्किंग कंडीशंस के रिगार्डिंग कि उनको बहुत ज़्यादा लो वेजेस मिलते हैं, वर्कआउट्स उनके बहुत ज़्यादा हैं, सेक्सुअल हैरेसमेंट उनको फेस करना पड़ता है, जिसकी वजह से मार्च एट को यहाँ पर ऑब्जर्व किया जाता है as international women's day. Wealth of diversity, अब वेल्थ ऑफ डाइवर्सिटी ये हम डिस्कस करेंगे कि विमेन का जो कंट्रीब्यूशन है वो जीडीपी में इतना नहीं है, जो लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट है, female labour force participation rate वो इंडिया में बहुत ज़्यादा कम है, उसको बढ़ाने की ज़रूरत है, तभी हमारी इकॉनमी जो है प्रॉस्पर कर पाएगी। तो it has been proven time and again that when more women enter the workforce, जो इकॉनमीज़ हैं वो यहाँ पर तेज़ी से ग्रो करती हैं। व्हेन विमेन आर एम्पावर्ड, जो पॉवर्टी है वो एराडिकेट होती है। इसके अलावा जी डी पीज़ में भी ज़्यादा कंट्रीब्यूशन होता है। तो we must ensure that all of India's women get equal access to education, equal access to opportunities and equal pay at work. तो यहाँ पर हमें इंश्योर करने की ज़रूरत है कि विमेन को यहाँ पर एजुकेशन के लिए एक्सेस मिले, अपॉर्चुनिटीज़ के लिए एक्सेस मिले और इक्वल पे मिले एट वर्क। तो यहाँ पर हमें विमेन को एम्पावर करने की ज़रूरत है, उनको इकोनॉमिक रिसोर्सेज का राइट देने की ज़रूरत है ताकि वो खुद के लिए डिसीजन मेकर्स बन पाएँ। अगर हम विमेन की एजुकेशन में इन्वेस्ट करेंगे तो बेसिकली हम एक जनरेशन की एजुकेशन में इन्वेस्ट कर रहे हैं, क्योंकि अगर हम विमेन की एजुकेशन में इन्वेस्ट करेंगे तो वही विमेन अपने चिल्ड्रन की एजुकेशन में इन्वेस्ट करेगी, और अगर वो अपनी चिल्ड्रन के एजुकेशन में इन्वेस्ट करेगी तो जो ह्यूमन कैपिटल है वो इंप्रूव होगा, और ह्यूमन कैपिटल इंप्रूव होगा तो उसकी वजह से इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी बढ़ेगी। तो if women are not empowered, जो नेशन की इकॉनमी है उसको यहाँ पर नुकसान ही होता है। एक वर्ल्ड बैंक की रीसेंट स्टडी से पता चला है जो कंट्रीज़ हैं 160 ट्रिलियन डॉलर लूज़ कर देते हैं अगर यहाँ पर life time earnings between man and women में डिफरेंस होता है तो उसकी वजह से 160 ट्रिलियन डॉलर का यहाँ पर लॉस होता है।
विमेंस पार्टिसिपेशन जो इंडिया में female labour force participation rate है वो बहुत ज़्यादा कम है, सिर्फ 19.9% है। It is among the lowest in the world. जो 3.7% वुमेन है वो सिर्फ लीडरशिप पोजीशन में है। तो अगर हम कॉर्पोरेट में जो लीडरशिप पोजीशन देखें तो सिर्फ 3.7% वुमेन ही यहाँ पर लीडरशिप पोजीशन में। तो यहाँ पर भी हमें दिख रहा है कि ग्लास सीलिंग्स एग्जिस्ट करती हैं। अब यहाँ पर ग्लास सीलिंग ब्रेक हो रहा है, शटर हो रहा है, लेकिन अभी भी उस पेस पर नहीं हो रहा है जो कि होने की ज़रूरत है। फिर यहाँ पर एक रिपोर्ट बताई गई है बेन एंड कंपनी की, जिससे ये पता चल रहा है कि अगर फीमेल एंटरप्रेन्योर्स को यहाँ पर प्रमोट किया जाए तो उसकी वजह से 150 टू 170 मिलियन जॉब अपॉर्चुनिटीज़ इंडिया में जनरेट हो सकती हैं बाई 2030। अब यहाँ पर जो ऑथर हैं वो हैं चेयरमैन ऑफ वेदांता लिमिटेड। इसीलिए ऑथर ने ये, ये भी बताया है कि विमेन अब माइनिंग में भी पार्टिसिपेट कर रही हैं। तो mining was perceived as a men's domain, कि माइनिंग में सिर्फ यहाँ पर मैन ही काम कर सकते, लेकिन अब ये परसेप्शन भी चेंज हो रहा है और विमेन भी इसमें पार्टिसिपेट कर रही हैं। तो जैसे कि फोर्सेज में विमेन काम कर रही है, आर्म्ड फोर्सेज में, वैसे ही अब विमेन माइनिंग में भी आगे आ रही हैं। तो physical nature of the work and the use of heavy equipment made regulator shy from permitting women to work in mines, but just as women begin to enter other male dominated professions, अब विमेन यहाँ पर माइनिंग में भी एंटर कर रही हैं। तो आई होप आपको ये आर्टिकल समझ आ गया हो जो भी यहाँ पर बताया गया था। अ कन्फ्लिक्ट स्कार्ड मार्केट, अब यहाँ पर एक कॉन्सेप्ट है तो वो हम बस कॉन्सेप्ट डिस्कस करेंगे जो कि है ट्रिफिन पैराडॉक्स। बाकी हम आर्टिकल देख लेते हैं थोड़ा बहुत। तो an escalation in the ongoing conflict between Ukraine and Russia, तो यूक्रेन और रशिया में हमें एस्केलेशन देखने को मिल रहा है जिसका सिग्निफिकेंट इंपैक्ट इंडिया पर भी होगा, क्योंकि यहाँ पर जो क्रूड ऑयल के प्राइसेस है वो वन फोर्टी डॉलर पर बैरल पहुँच चुके हैं। तो इसकी वजह से जब हम यहाँ पर क्रूड ऑयल इंपोर्ट करेंगे तो हमारे लगभग हंड्रेड बिलियन डॉलर से ज़्यादा खर्च हो जाएँगे। अब जो इंडिया है उसमें बहुत सारी प्रॉब्लम चल रही है, जैसे कि क्रूड ऑयल महँगा हो जाएगा तो हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट बढ़ जाएगा, इसके अलावा हमें इन्फ्लेशन की प्रॉब्लम को फेस करना पड़ेगा। But first a word on macro economic wisdom. अब हम देख रहे हैं जो इंडिया है, इंडिया का रुपी तो डिप्रिशिएट हो रहा है, लेकिन साथ ही साथ जो यूएसए का डॉलर है वो अप्रिशिएट हो रहा है। तो ऐसा क्यों है? अगर हम देखें तो यूएसए का जो करंट अकाउंट डेफिसिट है वो इंडिया के मुकाबले 23 टाइम्स ज़्यादा है, लेकिन उसके बाद भी यूएस की जो करेंसी वो स्ट्रेंथन क्यों कर रही है, इसका रीज़न अब हम देखेंगे। तो it is ironic that even as emerging economies running current account deficits are getting punished by a depreciating currency and a hardening of interest rate, we are witnessing the US dollar appreciating and US treasury is strengthening. वो भी ऐसी सिचुएशन में जब यहाँ पर यूएस का करंट अकाउंट डेफिसिट 23 टाइम्स है ऑफ दैट ऑफ इंडिया। अब इसका मोस्ट कॉमन आर्ग्यूमेंट जो है वो है यहाँ पर द ट्रिफिन पैराडॉक्स, जो कि यहाँ पर इकोनॉमिस्ट ने दिया था, रॉबर्ट ट्रिफिन। अब जो यूएस है, यूएस क्या है, बेसिकली ग्लोबल करेंसी है। हर जो ट्रेड होता है 90% ट्रेड वो किस में होता है, वो डॉलर में होता है। तो 90% ट्रेड जो होता है वो डॉलर में होता है, जिसकी वजह से जो भी कंट्रीज़ के पास फॉरेक्स है तो वो फॉरेक्स कहाँ से आ रहा है, वो यूएस जो डॉलर यहाँ पर सप्लाई कर रहा है उसी से तो वो फॉरेक्स है।
इसकी वजह से जो ट्रिफिन पैराडॉक्स है उसकी वजह से जो यहाँ पर कंट्री के शॉर्ट टर्म डोमेस्टिक होता है और यहाँ पर जो लॉन्ग टर्म इंटरनेशनल जो उसका आइडिया होता है तो उसमें एक हमें कन्फ्लिक्ट देखने को मिलता है। अब यूएस को डॉलर यहाँ पर सप्लाई करने पड़ते थे, यूएस को डॉलर इसीलिए सप्लाई करने पड़ते थे क्योंकि यूएस यहाँ पर एक ग्लोबल करेंसी है और ग्लोबल करेंसी में यूएस अपनी हेजेमनी को स्टैब्लिश करने के लिए यहाँ पर करेंसी को सप्लाई करता था। अब करेंसी को सप्लाई करता था जिसकी वजह से जो भी फॉरेक्स हमें दिखते हैं, तो फॉरेक्स अगर आप देखो कंट्रीज़ के तो मेनली यहाँ पर डॉलर की फॉर्म में ही होते हैं, जिसकी वजह से यूएस का करंट अकाउंट डेफिसिट इस रीज़न की वजह से होता था कि यूएस यहाँ पर फॉरेक्स को सप्लाई करता था। इसीलिए हम देख रहे हैं कि यूएस ऐसे टाइम में भी जो यूएस का डॉलर वो अप्रिशिएट हो रहा है और जैसे कि इंडिया जैसी इकॉनमीज हैं उनकी जो रुपये है वो यहाँ पर डिप्रिशिएट हो रहा है। तो यहाँ पर हमने ट्रिफिन पैराडॉक्स को पढ़ा, तो it postulates that the US current account deficit is purely a reflection of the US supplying large amount of dollars. तो यूएस का जो करंट अकाउंट डेफिसिट है जो कि 23 times of that of India, वो इस वजह से है क्योंकि यूएस यहाँ पर बहुत सारे डॉलर सप्लाई करता है टू द वर्ल्ड डिमांड। जो फॉरेक्स रिजर्व्स है वो यहाँ पर यूएस के डॉलर से ही भरे जाते हैं। In other word, central banks across the world must build up claims on the US to back their domestic money growth. उसके बाद इस पोस्टुलेट को और ज़्यादा एक्सटेंड किया गया जब यहाँ पर सेविंग ग्लट प्रोपोजिशन दिया गया। अब सेविंग ग्लट प्रोपोजिशन क्या है? ये ये बताता है that emerging economies were accumulating foreign exchange reserves in dollars और जिसकी वजह से जो डोमेस्टिक सेविंग्स हैं वो यहाँ पर इमर्जिंग इकॉनमीज डाइवर्ट करती हैं यूएस ट्रेजरीज को खरीदने के लिए। तो बेसिकली हम रुपी को डाइवर्ट करते हैं यूएस के डॉलर को खरीदने के लिए। अब इसके कुछ काउंटर आर्ग्यूमेंट्स भी है, लेकिन हम यहाँ पर काउंटर आर्ग्यूमेंट्स डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि जो 90% ग्लोबल ट्रेड होता है वो यहाँ पर डॉलर डिनोमिनेटेड होता है। अगर आपको ट्रिफिन्स पैराडॉक्स नहीं समझ आया तो आप telegram group में पोस्ट कर देना, मैं एक बार वहाँ पर भी एक्सप्लेन कर दूंगी। अब हम आगे चलते हैं, अब हम कर क्या सकते हैं। अब यहाँ पर दो सिचुएशन है। पहली सिचुएशन ये है कि ऑयल प्राइसेस बढ़ रहे हैं, ऑयल प्राइसेस बढ़ रहे हैं तो जिसकी वजह से या तो जो गवर्नमेंट है वो एक्साइज ड्यूटी कम कर दें, एक्साइज ड्यूटी कम कर देंगे, लेकिन इसकी वजह से गवर्नमेंट का फिस्कल डेफिसिट और ज़्यादा बढ़ सकता है क्योंकि गवर्नमेंट को यहाँ पर बोरोइंग करनी पड़ेगी। दूसरी बात, अगर यहाँ पर गवर्नमेंट एक्साइज ड्यूटी नहीं कम करती है और ऑयल प्राइसेस का दाम जो भी इंटरनेशनल मार्केट में है उतना ही रहने देती, तो उसकी वजह से हमें इंडिया में इन्फ्लेशन देखने को मिलेगा। तो दोनों तरफ से हम लॉस लॉस सिचुएशन में हैं। तो ऐसे में ऑथर ने यहाँ पर चार पॉइंट्स बताए जो कि किया जा सकता है। पहला ये, जो गवर्नमेंट बोरोइंग करने वाली, तो ऐसा देखा गया जो गवर्नमेंट है वो स्टार्टिंग के जो फर्स्ट हाफ है उसमें ही 60% बोरोइंग कर लेती है। तो ऑथर ने बोला अभी इस टाइम इतनी बोरोइंग करने की ज़रूरत नहीं है, आपको बोरोइंग को और ज़्यादा एक्सपेंड करने की ज़रूरत है कि कुछ आप अभी कर लो, इस समय लाइटर बोरोइंग करो और आगे जाके आप यहाँ पर जब सिचुएशन ठीक हो जाएगी तब आप ज़्यादा बोरो कर लेना। दूसरी बात, RBI and the government will need to entice market players to buy bond in these uncertain times. तो यहाँ पर मार्केट को पुश करने की ज़रूरत है कि मार्केट यहाँ पर बॉन्ड खरीदे। तीसरी बात, स्मॉल सेविंग कलेक्शन स्कीम्स को ज़्यादा प्रमोट करने की ज़रूरत है। And the fourth thing is, यहाँ पर एल आई सी का I P O निकाल देना चाहिए। तो fourth, L I C currently holds around rupees twenty three point five trillion worth of government bonds, higher than ever than of the R B I. तो एल आई सी का जो जी सेक होल्डिंग है वो लगभग 19% है। तो यहाँ पर एल आई सी का अगर बॉन्ड होगा तो उसकी वजह से ये जो प्रॉब्लम है उसको थोड़ा काम डाउन किया जा सकता है। ये पॉइंट्स हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि एज सच ये मेंस का क्वेश्चन नहीं बन सकता, लेकिन ट्रिफिन पैराडॉक्स क्या होता है ये आपको पता होना चाहिए। अब हम आगे चलते हैं।
ये इंपॉर्टेंट नहीं आर्टिकल आप देख सकते हैं, the champions mind. What makes Ukraine a steady destination for Indians and others. तो ये हम पढ़ चुके हैं कि मेडिकल स्टूडेंट्स क्यों जाते हैं यूक्रेन, इसके अलावा यूरोप के देशों में। जैसे कि 18,000 इंडियन स्टूडेंट इनरोल हैं यूक्रेन में, इसके अलावा 16,500 रशिया में है, फ्रांस में है, जर्मनी में 20,000 बच्चे हैं। इसीलिए क्योंकि यहाँ पर जो एजुकेशन है, मेडिकल एजुकेशन, एजुकेशन वो थोड़े कम दामों में हो जाती है एज़ कंपेयर टू इंडिया, क्योंकि इंडिया में जो प्राइवेट एजुकेशन है उसमें लगभग 1 से 1.5 करोड़ रुपए लग जाते हैं। दूसरी बात, एक यहाँ पर प्रोसेस हुआ था बोलोग्ना प्रोसेस 2005 में, जिसमें ये बात हुई थी जो यहाँ पर यूरोपियन नेशंस है वो एक दूसरे के जो भी यहाँ पर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं उनकी जो भी डिग्रीज दी जाएंगी उनको रिकॉग्नाइज़ किया जाएगा। तो इसकी वजह से यहाँ पर ज़्यादा जगह आपकी डिग्रीज रिकॉग्नाइज हो जाएंगी, इस वजह से और यहाँ पर मेडिकल स्टूडेंट्स बाहर जाते हैं। तो and for many Ukraine offers opportunities to enter the larger European market, particularly since it became a part of the Bologna process in 2005 that encourages mutual recognition of degrees and collaboration among European nations in the higher education. तो यहाँ पर किसी भी इंस्टीट्यूट से आपने यूरोप में किया हो, हर जगह आपको रिकॉग्निशन मिलेगा, जिसकी वजह से यहाँ पर जो इंडियन स्टूडेंट्स हैं वो फॉरेन में जाते हैं। सेकेंड आर्टिकल है looming oil crisis what now. और सबसे ज़्यादा यहाँ पर हम देखते हैं लार्जेस्ट ऑयल प्रोड्यूसर कौन है, तो United State twenty, twenty percent of the world total produce करता है, फिर Saudi Arabia, Russia, Canada, China, ये आप लिस्ट देख सकते हैं। अब यूनाइटेड स्टेट्स के जो प्रेसिडेंट जो बाइडन है उन्होंने बैन लगा दिया है रशिया के क्रूड ऑयल पर, रशिया से नेचुरल गैस इंपोर्ट्स पे, तो जिसकी वजह से यहाँ पर प्राइसेस बढ़ेंगे। ईरान और वेनेजुएला के ऊपर पहले से ही सैंक्शंस लगे हुए हैं, तो हो सकता है कि ईरान और वेनेजुएला के ऊपर से यहाँ पर सैंक्शंस हटा दिए जाए, क्योंकि रशिया के ऊपर सैंक्शन लगा दिए गए। अगर सब पे ही सैंक्शंस रहे तो उसकी वजह से यहाँ पर जो क्रूड ऑयल का प्राइस है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। जो रशिया है वो वर्ल्ड का सेकेंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है ऑयल का और सेकेंड लार्जेस्ट एक्सपोर्टर भी है। अब प्राइस सिर्फ अभी नहीं बढ़े, प्राइस बहुत पहले से बढ़ रहा है। जैसे कि आपने देखा होगा जो पेट्रोल है इंडिया में 100 रुपये हो गया, 120 रुपये हो गया। अब इसका रीज़न ये है जो रशिया है वो यहाँ पर एडिशनल सप्लाईज नेचुरल गैस की यूरोप को नहीं दे रहा था, तो यूरोप में भी नेचुरल गैस के प्राइस बढ़ रहे थे क्योंकि रशिया ने यहाँ पर होल्ड कर लिया था। इसके अलावा ऑयल और गैस एक्सप्लोरेशन में लगातार अंडर इन्वेस्टमेंट हो रहा है, क्योंकि पब्लिक को भी ये है कि फॉसिल फ्यूल्स की वजह से क्लाइमेट चेंज होता है, इसीलिए फॉसिल फ्यूल्स में इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए। तो फॉसिल फ्यूल्स में इन्वेस्ट नहीं किया जा रहा है क्योंकि पब्लिक भी इसको लेकर अब अवर्ट हो गई क्योंकि इससे क्लाइमेट चेंज होता है। दूसरी बात, यहाँ पर रशिया इंटेंशनली यहाँ पर नेचुरल गैस की सप्लाई को कर्ब कर रहा था। अब बाकी ओपेक कंट्रीज़ में देखें तो सऊदी अरेबिया के पास ही कुछ स्पेयर कैपेसिटी है, इसके अलावा किसी भी कंट्री के पास यहाँ पर स्पेयर कैपेसिटी नहीं है। तो only Saudi Arabia and UAE have spare capacity, लेकिन उसकी वजह से भी यहाँ पर जो ब्रेंट क्रूड का प्राइस है वो ज़्यादा नीचे नहीं आने वाला क्योंकि इनके पास भी इतनी प्रोडक्शन कैपेसिटी नहीं है। अगर वेनेजुएला के ऊपर से सैंक्शंस हटा भी दिए तो उससे कितना फ़र्क पड़ेगा? उससे ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा क्योंकि जो रशियन ऑयल है उसकी क्वालिटी ज़्यादा अच्छी होती है as compare to Venezuelan oil.
अगर हम देखें तो जो ऑयल को निकालने का पूरा प्रोसेस होता है तो यूएस जो है वो प्रोड्यूस करता है फोर्टी डॉलर पर बैरल, लेकिन जो रशिया है वो प्रोड्यूस कर लेता है ट्वेंटी डॉलर पर बैरल। तो यहाँ पर हम ये देख रहे हैं कि रशिया को एक एडवांटेज है कि रशिया बहुत सस्ते में ऑयल प्रोड्यूस कर लेता है, तो इसीलिए जो रशिया की ऑयल की डिमांड है वो भी ज़्यादा है। जो top three countries in terms of such reserves, तो यहाँ पर आपको पता है कि जो कंट्रीज़ है वो यहाँ पर स्ट्रैटेजिक रिजर्व्स रखते हैं ऑयल के, जैसे कि इंडिया भी रखता है। तो ऐसे में जो टॉप थ्री रिजर्व्स हैं जिन कंट्रीज़ के पास, वो है यहाँ पर यूएस, चाइना, जापान। लेकिन इनके पास भी फिफ्टीन हंड्रेड मिलियन बैरल्स है, जो कि यहाँ पर सिर्फ बीस दिनों के लिए ही सफिशिएंट ऑयल होगा। अब यूएस को इन सारी चीज़ों से ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा कि यूएस ने बैन लगा दिया, क्योंकि यूएस सिर्फ टेन परसेंट ऑयल ही यहाँ पर इंपोर्ट करता है फ्रॉम द रशिया। जो वेनेजुएला है वो वर्ल्ड का लार्जेस्ट ऑयल रिजर्व है, लेकिन यहाँ पर ऑयल रिजर्व होने से कुछ नहीं होता, ऑयल को निकालने की यहाँ पर टेक्निक भी होनी चाहिए, जो कि यहाँ पर वेनेजुएला के पास लार्ज स्केल में नहीं है। तो Venezuela has the world's largest oil reserves, but producing oil requires more than just reserves. तो country's oil producing apparatus is in despair, क्योंकि गवर्नमेंट का मिसमैनेजमेंट भी है। इसके अलावा यूएस ने वेनेजुएला के ऊपर सैंक्शंस भी लगा रखे हैं। ऑयल प्रोड्यूसिंग कंपनीज जो वेनेजुएला की वो यहाँ पर डेट में है, उनके पास गुड क्वालिटी ड्रिलिंग इक्विपमेंट नहीं है। और जो ईरान है, ईरान के ऊपर सैंक्शंस हटा भी देंगे, लेकिन ईरान तब तक प्रोड्यूस नहीं करेगा जब तक ईरान के साथ जो यूएस है वो वापस से न्यूक्लियर डील में नहीं आ जाता है। तो ईरान के साथ अगर वापस से यूएस न्यूक्लियर डील में आएगा, उसके बाद ही यहाँ पर ईरान हो सकता है कि ऑयल प्रोड्यूस करना शुरू करे। जो यूएस है वो सिर्फ ten percent of the energy requirements Russia से इंपोर्ट करता है, लेकिन यूरोपियन कंट्रीज बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है रशिया के ऊपर। इसीलिए यूके ने बोला कि हम रशिया के ऊपर से अपनी डिपेंडेंस खत्म करेंगे, लेकिन उसके लिए भी हमें एक साल लग जाएगा। अगर सारे यूरोपियन देशों में देखें तो सबसे ज़्यादा जो डिपेंडेंट है वो है जर्मनी, और जर्मनी यहाँ पर नेचुरल गैस के लिए तो बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है रशिया के ऊपर। तो ये सारी प्रॉब्लम्स है जो कि हमने डिस्कस कर ली। ये मैंने आपको बता दिया कि यहाँ पर यूएस ने सैंक्शंस लगा दिए हैं रशिया के ऑयल के ऊपर। तो punishing Russia for a vicious war of choice in Ukraine, जिसमें जो कंट्री के ऑयल, गैस और कोल के यहाँ पर एक्सपोर्ट्स है उसके ऊपर यहाँ पर बैन लगा दिया है। आगे चलते हैं। अब जो भी यहाँ पर इकोनॉमिक सर्वे में प्रेडिक्ट किया गया था उसमें बहुत सारे चेंजेस देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर ब्रेंट क्रूड का प्राइस बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, तो जिसकी वजह से हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट बढ़ जाएगा। वीक रुपी देखने को हमें मिल रहा है, जो रुपी यहाँ पर डिप्रिशिएट हो रहा है। जो फर्टिलाइजर सब्सिडीज़ है वो भी यहाँ पर ज़्यादा देने को मिलेगी, जिसकी वजह से यहाँ पर रेवेन्यू एक्सपेंडिचर बढ़ जाएगा। तो ये कुछ हमें प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ेंगी। Seize opportunities of boosting growth, अब ये क्यों बोला गया है? क्योंकि यूक्रेन, आपको पता है यूक्रेन को ब्रेड बास्केट के नाम से जाना जाता है और यहाँ पर रशिया भी बहुत ज़्यादा वीट एक्सपोर्ट करता है। तो ये दो कंट्रीज़ जो कि यहाँ पर वीट के एक्सपोर्ट में बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व थे, उसमें क्राइसिस चल रही, तो इंडिया इस सिचुएशन का एडवांटेज ले सकता है और इंडिया का जो वीट है वो यहाँ पर ग्लोबल डिमांड में आ सकता है। तो prime minister Narendra Modi Tuesday said recent development has increased Indian wheat attractiveness in global markets. इसके अलावा नीति आयोग का जो अटल इनोवेशन मिशन है उसने पार्टनरशिप की है स्नैप के साथ, जो कि पेरेंट कंपनी है स्नैपचैट की, कि ट्वेल्व थाउजेंड टीचर्स जो कि एफिलिएटेड है with the Atal tinkering labs on augmented reality, <clears throat> उनको यहाँ पर ट्रेनिंग दी जाएगी। तो ऑगमेंटेड रियलिटी को और ज़्यादा यहाँ पर प्रमोट करने की बात की जा रही है ताकि जो यूथ है वो और ज़्यादा अडॉप्ट करे ऑगमेंटेड रियलिटी को। तो आपको ये पता होना चाहिए अटल इनोवेशन मिशन किसका है, तो ये नीति आयोग का है।
तो I hope आपको आज का न्यूज़पेपर समझ आ गया हो। If you like the video then please like, share and subscribe. Thank you and have a nice day.